Hello civil engineers, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारी 10 क्वेश्चंस ऑनलाइन क्विज के अंदर, जहां पर कि हम अपने स्टूडेंट्स के लिए लाते हैं वो सिलेक्टिव क्वेश्चन जो आपको कल हेल्प करेंगे आपके इंटरव्यू में और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशंस में। तो दोस्तों आज के the most important question कौन से हैं, चलते हैं दोस्तों। आपको ये बता दें दोस्तों, these are the very very important questions जो आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे आगे चल के, तो इनको स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों ये important question for today are, दोस्तों आज के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इनको आप एक बार जरूर याद कर लीजिएगा क्योंकि बहुत जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये। तो आज के क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं दोस्तों बिना किसी देर के। The first question for today is which one, the in curve of an arc is known as. जो इनर कर्व होता है आर्क में वो क्या होता है दोस्तों? स्पेंडल बोला जाता है उसको, एक्स्ट्रा डॉट्स बोला जाता है, इंट्रा डॉट्स बोला जाता है और सॉफिट बोला जाता है या आर्केड बोला जाता है। क्या बोला जाता है दोस्तों? Inner curve of an arc. जो आर्क आप बनाते हैं ना दोस्तों, जो आर्क जो बनती है हमारी, इनमें इनर कर्व जो हमारी आर्क बनती है, इस टाइप से जो आर्क बनती है, इसमें इनर कर्व को क्या बोला जाता है दोस्तों? स्पेंडल, एक्स्ट्राडॉस, इंट्राडॉस, सॉफिट, आर्केडिस। क्या बोला जाता है दोस्तों? इंट्राडॉट, सॉफिट भी बोला जाता है। सॉफिट, प्लान एंड सॉफिट, आप सैम जैम्स एंड सॉफिट आपने पढ़ा होगा ना दोस्तों, खिड़की और विंडो के उसमें, तो इंट्राडॉस और सॉफिट बोला जाता है। The compaction factor of a good workability of concrete is, compaction factor of good workability, workability समझते हो, each which we can mix, play, transport, place and compact to the concrete, कितनी होनी चाहिए? 0.7, 0.8, 4.85 या 0.9, कितनी होनी चाहिए दोस्तों? एक गुड कंक्रीट की वर्केबिलिटी फैक्टर कितना होना चाहिए? The right answer is 0.95। ठीक है दोस्तों, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। The true age of a tree can be होना चाहिए था, can be known from, किससे पता चलती है ट्रू एज ऑफ अ दोस्तों ट्री की? Can be होगा ये, can be known from what, can be known from what दोस्तों? The height, diameter से पता चलती है, प्लिथ से पता चलती है या नन ऑफ the above. किससे पता चलती है दोस्तों एक ट्री की right age? Answer is none of the above. Actually में आंसर क्या है दोस्तों? इसकी कैम्बियम से पता चलती है। कैम्बियम से दोस्तों एक ट्री की जो है एक्चुअल पता चलती है। आपने देखा होगा ना दोस्तों, जब आप पेड़ को बीच से काटते हैं तो उसमें इस तरह की जो है दोस्तों लेयर्स बनी होती हैं और ये लेयर्स को कहा जाता है कैम्बियम। तो इन लेयर को देखते हुए आप पता कर सकते हैं कि आपके ट्री की एज क्या है, ना डायमीटर से ना हाइट से। ठीक है दोस्तों, उसकी ये छिलका जो होता है उससे पता चलता है हमारा एक्चुअल में कितनी लेयर्स हैं, उससे पता चलता है ट्री की एक्चुअल एज का। The good quality of concrete, it has more, good quality of concrete है अगर दोस्तों तो उसकी मोर क्या होगी? डाई कैल्शियम सिलिकेट उसमें ज्यादा होगा, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट ज्यादा होगा, ट्राई कैल्शियम जो है एल्यूमिनेट ज्यादा होगा या फ्री फ्रॉम लाइम। किससे जो है गुड कंक्रीट की किससे पता चलती है दोस्तों? कौन सी प्रॉपर्टी जो उसमें ज्यादा मटेरियल जो उसमें है, इंग्रेडिएंट उसका है ज्यादा हो तो उसे आपको उसकी गुड क्वालिटी के पता चल जाएगा। The right answer is which one दोस्तों? Tri calcium silicate. Tri calcium silicate जो है गुड क्वालिटी ऑफ कंक्रीट होता है। ठीक है दोस्तों, next question is the consistency test is performed. आपने पढ़ा होगा दोस्तों, कंसिस्टेंसी टेस्ट पढ़ा होगा ना आपने कंक्रीट टेक्नोलॉजी के अंदर, तो उसमें दोस्तों हम लोग पढ़ते हैं कंसिस्टेंसी टेस्ट जो है वो किस लिए हम लोग करते हैं, किस लिए करते हैं दोस्तों? To correct water cement ratios, fineness of cement, compressive strength check करने के लिए या टेंसाइल स्ट्रेंथ चेक करने के लिए। किस लिए करते हैं दोस्तों consistency test? Correct water cement ratios, fineness of cement, compressive strength test के लिए या फिर tensile strength. The right answer is water cement ratio को चेक करने के लिए हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, कंसिस्टेंसी टेस्ट परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट है Le Chatelier apparatus is used to carry out. Le Chatelier जो आपने स्टेटस इंस्ट्रूमेंट है वो पढ़ा होगा कंक्रीट टेक्नोलॉजी के अंदर, जब हम वेरियस जो सीमेंट के जो हम टेस्ट परफॉर्म करते हैं उसके अंदर ली चैटरियल हमारा जो है टेस्ट होता है, उसमें जो अपरेटस होता है उसे हम क्या पता करते हैं, कंसिस्टेंसी टेस्ट करते हैं, साउंडनेस टेस्ट पता करते हैं, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ पता करते हैं या टेंसाइल स्ट्रेंथ। क्या करते हैं दोस्तों ली चैटरियल टेस्ट से? तो the right answer is soundness test. Soundness test के लिए हम लोग कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं, ली चैटरियल टेस्ट अपरेटस यूज करते हैं। The question, next question for today is that in the detail estimate, in detail estimate the volume are work out nearest to what? The estimate volume are work out to nearest किसके? The in detail estimate the volume are work out to nearest किसके? 0.1 cubic meter, 0.001 cubic meter, 0.05 cubic meter, 0.01 cubic meter या 0.05 क्यूबिक मीटर, किसके नियरेस्ट होना चाहिए दोस्तों? The <clears throat> right answer is 0.001 cubic meter. आपको पता होगा दोस्तों, अगर आप वॉल्यूम निकालें किसी भी चीज का तो 0.1 इंटू 0.1 इंटू 0.1 आप करेंगे तो दोस्तों आपका वॉल्यूम निकलेगा 0.001 क्यूबिक मीटर। ठीक है, next question is the weight of cement bag. एक सीमेंट बैग का वेट कितना होता है? 45 kg, 50 kg, 55 kg या 60 kg? ठीक है, कितना होता है दोस्तों वेट ऑफ सीमेंट बैग्स का? The right answer is 50 kg। 50 kg is the right answer. हमारा एक सीमेंट का बैग होता है उसका 50 kg होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले आपको बता देते हैं दोस्तों, परफेक्ट इंस्टीट्यूट फॉर सिविल जो है अपने सभी स्टूडेंट को ऑनलाइन और ऑफलाइन जो है हम लोग इंडिया और गल्फ के पैटर्न के हिसाब से क्वांटिटी सर्वे की ट्रेनिंग देते हैं। 30 डेज की live online interactive interesting classes होती है, जिसमें कि ऑटो कैड और एक्सेल भी आपको सिखाया जाता था। The course fees is only 699, 699 रुपए कोर्स का फीस होता है, जहां पर कि आप अपने घर पे बैठ के live online interactive and interesting classes के through estimation, billing and tendering India और गल्फ के पैटर्न के हिसाब से सीख सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, आप लैंड सर्वे सीखना चाहते हैं, आप सीखना चाहते हैं auto level total station data transfer with ISO training certificate के साथ में, तो दोस्तों मात्र 4999 रुपए में आप ये कर सकते हैं। बेसिकली हमारा कोर्स का फीस है 7999 रुपए, पर अगर आप हमारा क्योंकि हर महीने 20 तारीख को जो है दिल्ली और उत्तराखंड की ब्रांच के अंदर जो है दोस्तों नया बैच स्टार्ट होता है, तो अगर आप एक महीना पहले अपना रजिस्ट्रेशन करा दे देते हैं विद रजिस्ट्रेशन फीस ऑफ 1499 रुपये, तो आप इस कोर्स को जो है दोस्तों 4999 रुपये में परस्यू कर सकते हैं। कैसे? आपको बाद में पे करना होगा 3500 रुपये, 1499 रुपये आप पे कीजिए, 3500 रुपये आप बाद में पे कीजिए, और आप टोटल मिला के दे रहे हैं 4999 रुपये फॉर प्रैक्टिकली क्लासेस के लिए ऑटो लेवल और टोटल स्टेशन की, अगर आप एक आइडिया सर्वे, डिप्लोमा या बीटेक सर्वे हैं तो। Next question for today is the estimate quantity of cement in concrete cement mortar 1:6 per cubic metre will be how much? 5.6 bags, 4.4 bags, 7.4 bags या 20.1 बैग। अगर हम बात करें एस्टिमेट क्वांटिटी ऑफ सीमेंट की, 1:6 के रेशो में 1 मीटर क्यूब में कितना सीमेंट बैग लगता है दोस्तों मोटार बनाने के लिए? The right answer is 5.6 bags लगते हैं दोस्तों। अगर आपको ये सीखना है कि ये 5.6 बैग्स कैसे निकाले जाते हैं तो <coughs> इसमें इसके ऊपर हम अलग से एक क्लास लाएंगे नेक्स्ट टाइम पे, जिसमें कि हम आपको सिखाएंगे 5.6 बैग को कैसे एस्टिमेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, next question is as compare to total cost of construction of a building scrap value as taken is how much? The building होती है उसकी स्क्रैप वैल्यू कितनी होती है दोस्तों टोटल कॉस्ट की? 50%, 33%, 25% या 10%, कितनी होती है दोस्तों scrap value of a concrete? ठीक है दोस्तों, मतलब बिल्डिंग की स्क्रैप वैल्यू टोटल कॉस्ट के कंपैरिजन में कितनी स्क्रैप वैल्यू हम लोग, मतलब कोई चीज लाते हैं ना, जैसे आपने बिल्डिंग बनाई और एकदम से उसकी अगर हम जाने कि उसकी स्क्रैप वैल्यू कितनी है तो आपकी कॉस्ट कितनी कम हो गई एकदम से। The scrap value is less than 10% जो है दोस्तों आपकी कंसिडर की जाती है स्क्रैप वैल्यू। ठीक है दोस्तों, as compare to total cost of construction building scrap value is taken as 10%। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो जो है पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसी तरह की हम लोग हर रोज 10 क्वेश्चन आपके लिए लाते हैं जो कि बहुत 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 इंपॉर्टेंट होते हैं आपके आने वाले इंटरव्यू के लिए और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। तो दोस्तों perfect institute for senior Sunday को कंडक्ट करने जा रहा है एक मैराथन, जिसमें कि हम जो हमारे सेलेक्टिव क्वेश्चंस हैं उसको हम लोग पूरे के पूरे लगभग 300 क्वेश्चन को हम रिवाइज करेंगे इस कमिंग संडे को। तो अगर आप जानना चाहते हैं वो 300 क्वेश्चन तो संडे को हमारे साथ में लाइव जरूर आइएगा। उस दिन हम आपको पूरे के पूरे 300 क्वेश्चन जो है रिवाइज करवाएंगे, जो कि इंपॉर्टेंट होंगे आपके आने वाले टाइम पे, आपके इंटरव्यू में और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर। तो दोस्तों इसी के साथ में जय हिंद, जय भारत, thank you.